नमस्कार, मैं सतीश मेहरा। आज हम बात करेंगे बहुत ही मार्मिक दुर्घटना के विषय पर, जिसमें गत शनिवार को तीन बेगुनाह जानें चली गई थी। देश में बड़ी बड़ी ऑटो कंपनियाँ आए दिन अखबारों और टेलीविज़न में बड़े बड़े विज्ञापनों के माध्यम से चमचमाती कारों के विज्ञापन देकर अपने उत्पादों के प्रति ग्राहकों का ध्यान आकर्षित कर चांदी कूट रही है। नई नई टेक्नोलॉजी होने का दावा और दम भरती है। वहीं सुपर टेक्नोलॉजी और सब कुछ ऑटो चालित होने की बात कहकर उत्पाद की कमियों पर कोई ध्यान नहीं दे पा रही, जिससे हर साल हजारों लोगों की बिना किसी मानवीय गलती के जान चली जा रही है। आधुनिक मशीनी युग में माना जा सकता है कि स्वचालित प्रावधान ऑटोमेटिक हों, लेकिन ये कंपनियाँ मानवीय रोल को भूल बैठी हैं और किसी भी आधुनिक टेक्नोलॉजी की गाड़ी में इमरजेंसी डोर तक का प्रावधान नहीं कर पा रही। यदि इमरजेंसी डोर या अन्य कोई विकल्प होता तो शाहबाद के पास शनिवार को कार में लगी आग से तीन जान बच सकती थी। ऑटो कंपनियों को इस प्रकार की घटनाओं से सबक लेने की जरूरत है। नई टेक्नोलॉजी में थोड़ा सा मानव चालित विकल्प रखने से देश में हर साल गाड़ियों में आग लगने की घटनाओं से होने वाली हजारों जानों को बचाया जा सकता है। विगत शनिवार के दिन हरियाणा में शाहबाद के पास अर्टिगा गाड़ी में आग लगने से पिता और दो मासूम पुत्रियों की दम घुटने व जलने से दर्दनाक मृत्यु हो गई और एक ही परिवार के पाँच सदस्य गंभीर रूप से जख्मी हो गई। पिछले महीने हरियाणा के कलायत में ही कार में आग लगने की घटना से दो जान चली गई थी। शाहबाद के पास हुई घटना से मेरा निजी रूप से मन बहुत व्यथित हुआ है। professor sandeep कुमार chandigarh university में मेरी बेटी के कलीग थे। मैं स्वयं भी उनसे कई बार मिला हूँ। एक निहायत शरीफ और होनहार युवा प्रोफेसर थे। मन में बहुत पीड़ा के चलते तीनों दिवंगत आत्मा को श्रद्धांजलि भी अर्पित करता हूँ और ऑटो उत्पादित कंपनियों को चेताने का काम भी करता हूँ, जो हाई सिक्योरिटी, हाई टेक्नोलॉजी के नाम पर सुविधाओं के साथ साथ मौत भी बेच रही हैं। मार्केट में स्वचालित कार, मोटर गाड़ियाँ आने से पहले शीशे की खिड़की और दरवाजे मैनुअल खुलते थे। गाड़ियों में किसी प्रकार की आग की घटना होने से अंदर बैठी हुई सवारी आसानी से बच सकती थी, क्योंकि पहले हाथ से के द्वारा खिड़की खोली जा सकती थी। अब सब कुछ स्वचालित के चक्कर में यह ऑटो उत्पादित कंपनियाँ मैनुअल व्यवस्था को भूल बैठी हैं। इससे बहुत अधिक जनहानि हो रही है। भारत में कार और मोटर गाड़ियों में लगी आग की घटनाओं के आंकड़ों की बात करें तो भारतीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के अनुसार भारत में हर साल लगभग 1.5 लाख सड़क दुर्घटनाएँ होती हैं, जिनमें से लगभग चालीस हजार से अधिक मामलों में वाहन जलने की घटनाएँ शामिल हैं। इनमें लाखों की संख्या में लोग गंभीर रूप से जख्मी होते हैं और अपनी जान गंवा बैठते हैं। वर्ष 2020 में भारत में एक लाख इक्यावन हज़ार चार सौ सत्रह सड़क दुर्घटनाएँ हुई, जिनमें तैतालीस हज़ार आठ सौ चौरासी मामलों में वाहन जलने की घटनाएँ शामिल थी। 2019 में भारत में एक लाख इक्यावन हज़ार एक सौ तेरह सड़क दुर्घटनाएँ हुई। 2018 में भारत में एक लाख सैंतालीस हज़ार नौ सौ तेरह सड़क दुर्घटनाएँ हुई, जिनमें से उनतालीस हज़ार सात सौ चौवालीस मामलों में वाहन जलने की घटनाएँ शामिल थी। इस प्रकार से इन तीन सालों में लाखों बेगुनाह जान चली गई। सड़क परिवहन दुर्घटना होना मानवीय गलती के साथ साथ सड़कों की खराबी का भी एक बड़ा कारण माना जा सकता है। दुर्घटनाओं के प्रति निश्चित रूप से जागरूकता बढ़ी है और दुर्घटनाएँ भी कम हुई हैं। दूसरी ओर कारों में ऑटो व्यवस्था के चलते वायरिंग, स्पार्किंग, बैटरी में खराबी व अन्य प्रकार की कमियों के चलते आग लगने की घटनाएँ बढ़ी हैं। ऑटो उत्पादित कंपनियाँ मानती रही हैं कि फ्यूल रिसाव, ट्रांसमिशन द्रव, पावर स्टीयरिंग, तेल आदि जैसे महत्वपूर्ण तरल पदार्थों का रिसाव कार में आग लगने का कारण हो सकता है। इसलिए लोगों को भी कार के साथ साथ सड़क पर उतरने से पहले हमेशा किसी भी रिसाव की जाँच कर लेनी चाहिए। गर्मी का मौसम आते ही कार में आग लगने की घटनाओं में भी इजाफा होता है। तेज गर्मी, लापरवाही और कुछ तकनीकी खामियाँ इन हादसों के लिए जिम्मेदार हो सकती हैं। कंपनियों का यह भी मानना है कि पेट्रोल, डीजल या एसी गैस में लीकेज से ज्वलनशील पदार्थों के संपर्क में आने से और ज़्यादा धूप में खड़ी गाड़ी का इंजन गर्म होने से आग लग सकती है। ऑटो कंपनियों द्वारा दी गई सभी सलाह और जागरूकता के टिप्स बहुत ज़रूरी हैं, लेकिन बात मुद्दे की यह है कि सब कुछ स्वचालित कर देने के बाद मानव चालित भी एक विकल्प इमरजेंसी डोर होना चाहिए जो चालक द्वारा प्रयोग में लाया जा सके। यदि इस प्रकार की व्यवस्था होगी तो निश्चित रूप से हजारों जानें बचाई जा सकती हैं।